तो दोस्तों, आज मैं लेके आ गई हूँ बिल्कुल चटपटी और हेल्दी रेसिपी। आज बनाएंगे masala chana. Masala chana बहुत ही स्वादिष्ट लगता है, साथ में बहुत ज़्यादा हेल्दी भी होता है। तो देर किस बात की, शुरू करते हैं। Namaskar doston, Mamta ki Rasoi में आपका स्वागत है। मैं ममता दुबे आज बनाने जा रही हूँ masala chana की रेसिपी। मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, चैनल को subscribe कीजिएगा। ये लिया है मैंने एक से डेढ़ कप चना और इसे ओवरनाइट सोक कर लिया है, यानी पूरी रात भिगाने के बाद ये फूल गया है। और छोटा वाला चना लीजिएगा, उसका स्वाद बहुत अच्छा होता है। उसके बाद हम डाल देंगे इसे कुकर में। कुकर में डालने के बाद हम चने के ऊपर तक पानी डालेंगे। ये रेसिपी अपने आप में बहुत ही मज़ेदार होती है दोस्तों, एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। शाम के चाय के साथ खाइए, सुबह के नाश्ते में खाइए या सफ़र में ले जाइए, हर टाइम ये रेसिपी हेल्दी और टेस्टी लगेगी। तो आप इस रेसिपी को एक बार ट्राई करिएगा, उसके बाद बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो यहाँ पे मैंने जितना पानी डालना था दोस्तों मैंने डाल दिया है। अब डालेंगे इसमें थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर यहाँ पे इसलिए डालना जरूरी है ताकि चने जो हैं काले ना पड़े। तो इसे डालने के बाद छह से सात सीटी आपको लगानी है। तो चलिए रखते हैं गैस पे और मीडियम फ्लेम पे छह से सात सीटी आने तक इसे पका लेते हैं। तो ये देखिए छह से सात सीटी आ चुकी है और ये अच्छे से पक गया है। अब इसे पानी से अलग कर लेंगे। ये देखिए बहुत अच्छे से इस तरीके से पका लेना है। पानी से अलग कर लेते हैं और इसके लिए तैयार करते हैं एक मसाला। यहाँ पे लहसुन, हरी मिर्च, अदरक लिया है जिसे हम अच्छे से कूट लेंगे। अब डालेंगे कढ़ाई में तेल। तो गैस पे चढ़ा दी है कढ़ाई और इसमें डाल दिया है मैंने सरसों का तेल। थोड़ा सा जीरा डालेंगे और जीरा को चटकने देंगे। जैसे ही हमारा जीरा चटकने लगेगा तो हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा हींग। हींग जरूर डालिएगा इस चने में, हींग का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है और हींग चने को पचाने में भी मदद करती है। हींग और जीरा जब अच्छे से चटक जाए तो जो हमने अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट दरदरा कूट के तैयार किया था उसे डाल दिया है। इसे डालने के बाद इसे थोड़ा सा भुनना है ताकि इसका कच्चापन चला जाए दोस्तों। तो यहाँ पे देखिए इसे हमने इस तरीके से भून लिया है। अब एक बड़े साइज की प्याज मैंने लंबे स्लाइस में कट की थी, इसे डाल देंगे। इसे डाल के भी आपको अच्छे से भुनना है, बस कलर चेंज होने की जरूरत नहीं है, बस इतना ही भुनना है कि प्याज थोड़ा अच्छे से पक जाए। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि मैं इसी तरीके से चलाते हुए इसे भुन रही हूँ। अब ये देखिए प्याज हल्की सी पक चुकी है और पकने के बाद हम डालेंगे हल्दी पाउडर। इसके बाद डालूंगी मैं लाल मिर्च पाउडर। यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च डाला है कलर के लिए, क्योंकि तीखे के लिए मैंने हरी मिर्च पहले ही डाल दिया है। धनिया पाउडर डालेंगे, थोड़ा सा अमचूर पाउडर डालेंगे, इसमें हल्का खट्टा टेस्ट आएगा तो और भी टेस्टी लगेगा ये masala chana. उसके बाद हम डालेंगे नमक। नमक मैंने बहुत थोड़ा सा डाला है क्योंकि चने को उबालते समय मैंने नमक का यूज कर लिया था। अब देखिए इन सारे मसालों को भुनने के लिए हम थोड़ा सा पानी डालेंगे क्योंकि मसाले इस तरीके से जल जाएंगे। तो एक से दो चम्मच पानी डालेंगे, पानी ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि चने को तो हमने पहले ही बॉयल कर लिया है। तो ये देखिए पानी डालने के बाद हम इस तरीके से चलाते हुए मसालों को दो मिनट इसी तरीके से एकदम लो फ्लेम पे पकाएंगे ताकि मसाले पक जाएं, सारी चीज़ें पक जाएं। तो देखिए यहाँ पे सारी चीज़ें अच्छे से पक चुकी हैं। ये देखिए प्याज भी भुन चुका है और मसाले से बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। तो ये देखिए ये सारी चीज़ें पकाने के बाद अब हम डाल देंगे इसमें चनों को।
तो चलिए डाल देते हैं। जो उबले हुए चने हैं पानी से हमने निकाल लिया है, उसे डाल दिया है। और इसे डालने के बाद तीन से चार मिनट दोस्तों हम इसी तरीके से इसे मिला के भुनेंगे। ये देखिए, ताकि जो मसाले वगैरह हैं वो अच्छे से आपस में कोट हो जाएं। ये देखिए, बहुत ही स्वादिष्ट और हेल्दी रेसिपी है, इसे ज़रूर बनाइएगा। इस रेसिपी को बच्चों के लंच बॉक्स में दीजिए, वो सेहत के लिए बहुत ही अच्छा है। ये देखिए, अब ये चने लगभग पक चुके हैं तो मैं इसके ऊपर से डालूंगी गरम मसाला। आप चाहें तो छोले मसाला, चना मसाला भी डाल सकते हैं या फिर गरम मसाला डाल सकते हैं। अब इसे गरम मसाला डालने के बाद अच्छे से इस तरीके से चला लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से मैंने चला लिया है। अब जो ये चने हैं ना, अच्छे से पक चुके हैं। आप देख भी पा रहे होंगे, बहुत अच्छे से चने को पका लिया है हमने। और पकाने के बाद अब हम इसके ऊपर से थोड़ा सा हरा धनिया डाल देते हैं और बस गर्मा गर्म इस चने को करते हैं सर्व। तो ये देखिए, यहाँ पे हम कर लेते हैं सर्व। ये चना बहुत ही चटपटा और Masala Chana है। इसे आप एक बार बनाएंगे तो आपका हमेशा बनाने का मन करेगा। आप जब भी अब चना बनाएंगे तो इसी तरीके से बनाएंगे। पूड़ी पराठे रोटी से भी खा सकते हैं और ऐसे भी इसे जैसे चने की घुगनी बनती है उस तरीके से भी इसे खा सकते हैं। तो सर्व कर लिया है, ऊपर से हरा धनिया डाला है। मेरी ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके बताइएगा। बाय बाय दोस्तों।